हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए भारत सरकार के संस्थान इंडियन कोस्ट गार्ड अर्थात भारतीय तटरक्षक बल में निकली लॉ ऑफिसर्स की लेटेस्ट वैकेंसीज़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज़ में सभी फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, अर्थात ऐसे लॉ ग्रेजुएट्स जिनके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए भारत सरकार के संस्थान इंडियन कोस्ट गार्ड अर्थात भारतीय तटरक्षक बल में लॉ ऑफिसर्स की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप इसकी official website W W W dot join Indian coast guard dot C D A C dot in, जो कि आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है वेबसाइट, इस वेबसाइट को ओपन करना है आपको। उसके बाद इसके करियर सेक्शन में जाना है, जहां पर आपको अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा। उसमें जब आप जाएंगे तो सबसे पहले नंबर पर आपको मिलेगा recruitment advertisement English for officers zero one oblique two thousand twenty four batch, और आगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक here to apply आ रहा होगा। तो यहाँ पर डाउनलोड एडवर्टीजमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। आपके लिए ये जो करियर सेक्शन का पेज है अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज़ का, इसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, जिससे कि आप डायरेक्टली यहाँ पर पहुँच करके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकें। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर मिनिस्ट्री ऑफ defence के अंतर्गत आने वाले इंडियन कोस्ट गार्ड का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो है। यहाँ पर लॉ ग्रेजुएट्स के लिए वैकेंसीज निकली हुई हैं। इसके अतिरिक्त दूसरे लोगों के लिए भी वैकेंसीज हैं, लेकिन यहाँ पर हम और दूसरी टेक्निकल वैकेंसीज के बारे में नहीं बताएंगे आपको। सिर्फ जो लॉ ग्रेजुएट्स के लिए हैं वो वैकेंसीज यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा और इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म आप 25 जनवरी 2023 से लेकर के 9 फरवरी 2023 तक आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने होंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से। और ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot join Indian coast guard dot C D A C dot in. ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर जाकर के आपको इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो देखिए, यहाँ डिफरेंट टाइप की वैकेंसीज हैं, लेकिन यहाँ सबसे लास्ट में जब आप आएंगे सीरियल नंबर ई पे तो आपको लॉ एंट्री की वैकेंसीज दिखेगी। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ की बात करते हैं कि आपका जो जन्म है फर्स्ट जुलाई 1994 से लेकर के 30 जून 2002 के बीच में जो है आपका बर्थ होना चाहिए। और ऐसे लोग जिन्होंने आर्मी, नेवी या एयरफोर्स में सेवाएं दी हैं, ऐसे लोगों को यहाँ पर फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। मेल या फीमेल दोनों लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए, बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर बात करें अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की तो उसे भी जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर लॉ ऑफिसर की एक वैकेंसी है, उस एक वैकेंसी के लिए जो एलिजिबल लॉ ग्रेजुएट्स हैं वो फॉर्म अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर सिलेक्शन जो प्रोसीजर है वो आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, दो स्टेज में एग्ज़ाम होने वाला है आपका। और देखिए यहाँ पर syllabus भी इसका दिया गया, इसी नोटिफिकेशन में आपको syllabus मिल जाएगा। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा पे स्केल आपको मिलने वाला है। और इसके बाद दोस्तों जो लोग सेलेक्ट होंगे उनको यहाँ पर जॉब करने का चांस मिलेगा। ऑल ओवर इंडिया जहाँ भी इनके ऑफिसेज हैं आपको जॉब करने के लिए भेजा जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।